दो टीनिजर्स एक दूसरी के पैर में पढ़ते हैं जब लड़के की डार्क साइड बाहर निकलती है तो सब कुछ प्रॉब्लम आता है वो लड़की के साथ अपसेस्ट हो चुका था आज के हमारे मुवी फियर ये 1996 की एक थ्रिलर हॉलिवड मुवी है वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाता हूँ आप कोई वीडियो अच्छा रखता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा इसी चैनल को ब फादर का नाम है स्टीव और इसके स्टेप ब्रदर का नाम है टोबी निकोल जब स्कूल जाती है तो उसके फादर नोटिस करते हैं कि निकोल ने क्या पहना है यह उन्हें पसंद नहीं आया था तो उसे वो टोकते हैं पर निकोल उनकी बाद मानने नहीं वाली है टोबी य निकोल स्कूल में अपने फ्रेंड मार्गो से मिलती है, मार्गो को थोड़े टाइम में बार में जाना था, तो निकोल को भी लेकर आई, एक्शुल में मार्गो को एक आदमी पसंद आया है, उसे देखने के लिए ही वो गई हुई थी, यहाँ पर हम हमारा और एक मेंन कैरेक् पारटी का दीन आता है, तो महारों को इसी पारटी के बारे में निकोल से पूछती है, पूछती है, क्या हूँ उसके साथ चली की? निकोल को अपने फैमिली के साथ आज एक कंसर्ट पर जाना पड़ेगा तो इसके लिए उसे मना कर देती है बाद में निकोल फिर से अपने फादर से बात करती है कहती है जिस कंसर्ट में हम जाने वाले हैं मैं अल्रेडी हो देख चुकी हूँ मुझे फिर से क्यों जाना पड़ेगा फादर कहते है टब तुम सिर्फ 5 साल की थी तुम्हें कुछ याद भी नहीं होगा निकोल कहती है मुझे सब कुछ चीज़े याद रहती है मैं आपकी तरह पास ब्लॉक नहीं करती है निकोल के फादर ने ये निकोल को भी अच्छा लगता है और इसके लिए वो हा कहती है गरपस ट्यू को अपने ओफिस से कॉल आया या उसे पता चला एक प्रोजेक्ट पर उसे और भी काम करना पड़ेगा आज जो कंसर्ट पर जाने वाले थे ये कैंसल हो जाता है ये बात आकर जब वो फैमिली से कहता है तो सब लोग अफसेट है क्योंकि हमेशा वो अपने काम में ही लगा रहता है निकोल भी इस पर बहुत ही ज़ादा गुसा हो कही थी तो डिरेक्ली मारको को कॉल लगाती है कहती है आज रात हम पार्टी के लिए जाएंगे रात में पार्टी में पहुँचे और मारको को जो आदमी पसंद था उसके साथ बीजी होके यही पर निकोल को डेविड अप्रोच करता है उससे पुछता है कि तुम डांस नहीं करें निकोल कहती है कि तुम भी तो नहीं करें इसके बाद एक दूसरे के साथ डांस करने लगते है सानक से थोड़ी देर में इस पार्टी को बन करने के लिए वहाँ पुलिस आ गया पुलिस से भागते भागते है यह दोनों रूप टॉफ पर आते है निकोल मारको का वेट कर रही थे और मारको एक अलग रास्ते से यहां से चली गई डेविड फिर निकोल को रिवर के पास एक प्यूटिफुल से जगा पर लेकर आता है निकोल डेविड के गाड़ी के बारे में बात करती है यह थे है कि गाड़ी तो उन्होंने बनाना बन कर दिया था क्योंकि एक्स्प्लोड करती है डेविड कहता है इसे सही से बनाया नहीं गया इसमें इस गाड़ी का कोई भी फॉल नहीं है यह ऐसे भी पड़ी हुई थी तो मुझे बुरा लगा निकोल को डेविड की थिंकिंग अच्छी लगती है इसके बाद ये अलग-अलग चीजों के बारे में बात कर रहे थे निकोल कहती है कि जब मैं नाइन येस की थी तब ही मेरे फादर ने मेरी मदर को छोड़ दिया था मेरी मदर हमेशा बहुती डिस्टब रहती थी वो फिर डेविड को उसके पैरेंट्स के बारे में पुछती है डेविड कहता है कि वो ज़रा दूर रहते है पर हमेशा मैं उन्हें कॉल करता रहता हूँ वो एक परफेक्ट कपल है उनमें कभी भी किसी सीरियस चीज़ को लेकर फाइट नहीं होती है निकोल फिर डेविड को देखकर अजीब साहसती है तो डेविड उसे पूछता है कि ये क्या था वो कहती है जब मैंने तुम्हें फर्स टाइम देखा तो मुझे तुम बहुत ही अलग लगे थे एक्चॉल में तुम बहुत ही स्वीट हो डेविड भी गहता है तुम बहुत ही प्यूटिफुल हो उसे इतने अच्छी लगी कि उसे लगता है कि कोई भी चीज इतने सही हो नहीं सकते उसमें कुछ ना कुछ तो गड़ बढ़ होगी है निकोल भी अडमिट करती है कि मुझे में थोड़े से फ्लॉस है जो तुमें वक्त के साथ पता चलेंगे ये दोनों करीब आ गए और एक दूसरे को किस कर रहे थे डेविड निकोल के साथ इंटिमेट होना चाहता था पर निकोल उसे रोक लेती है इसे half hour पीछे कर देता है कहता है कि अब तुम्हें time के बारे में वरी करने की कोई भी जरूरत नहीं है जब वो घर पर आई तो लेट हो चुकी थी Nicole की step mother जिसका नामे Laura उस पर बहुत ही गुस्सा थी तो गहती है कि मैं तुम्हारे लिए बहुत ही वरीड थी Nicole बहाना बना दिये कि उसका watch खराब हो गया था यहावर Laura Nicole को एक घटिया जीज बुला दिये जब Steve को एबात पता चली तो घर के काम करने की उसे सजा देते है Nicole बता देती है कि Laura ने मुझे बहुत ही बुरा बुला था रात में जब Steve और Laura एक साथ थे तो Laura कहती है यह तुमने उसे बहुत ही ज़ादा छूट देखर रखी है अगर वो फिर से ऐसा कुछ करती है तो तुमें उसे स्टिकली कुछ सजा देनी चाहिए Steve कहता है तुमने उसे जो कहा यह भी बहुत ही गलत था निकोल और डेविड अब एक दुसरे से रेगुलर्ली मिलने लग जाते है डेविड कहता है मुझे तुमारी फैमिली से मिलना है यह सुनकर निकोल को भी अच्छा लगा इसके बाद डेविड इन सब से मिला इनका डॉग भी डेविड को पसंद करता है सबसे वो अच्छे से बात करता है लॉरा को गाडनिंग में हेल्प चाहिए थे तो ये भी करने के लिए रेडी है सबको डेविड बहुत पसंद आता है इसके बाद स्टीव जब घर पर काम कर रहा था तो वाशरूम धुंटे धुंटे डेविड भी उसके पास आया स्टीव पुछता है इलाइफ किस तरह से चल रही है डेविड कहता है इलाइफ के बारे में तो मुझसे ज़ादा आपको पता होगा इनके बात से चल रही थी तब ही यहां मार्गो आई मार्गो डेविड के सामने ही स्टीव से डेविड निकोल को प्लीज करता है जब डेविड स्टीव की रूम में था तो स्टीव का क्लॉक भी उसने हाफ अवर पीछे कर दिया था इस वज़े से स्टीव अपना बहुत important काम टाइम पर खतम नहीं कर पाया अब यह सही से complete करने के लिए उसे सीटी में जाना पड़ेगा एक कुछ दिनों की बात है तो लॉरा से गहता है तुम में मेरे साथ चल सकती हो लॉरा भी आजकल सब कामों से frustrated थी तो एक holiday हो जाएगा वो भी इसके लिए माझ जाती है अब घर पर निकोल और उसका ब्रत ये दोनों अकेली ही है राद में निकोल डिविड को क्वाल लगाती है कहती है मेरे parents एक दो दिन के लिए नहीं आने वाले अगर तुम चाहो तो राद में घर पर आ सकते हो डिविड कहता है कि मैं ज़रा बाहर हूँ तो अभी के अभी नहीं आ सकता चाहिद राद में में आप आओ निकोल ने फिर घर के लौक का combination उसे दे दिया डिविड राद में निकोल के पास आकर उसके साथ intimate हो जाता है इसके बाद next day जब निकोल स्कूल में थी तो अपने एक friend से बात कर रही थी डिविड उसे pick up करने के लिए आया निकोल ने नोटिस किया कि उसकी आख प्लैक हो चुकी थी इसे ठीक करने के लिए वो लौरा से help लेती है लौरा उसे पुछती है कि हुआ क्या निकोल कहती है जब बास्केट बॉल की प्रैक्टिस चल रही थी तो बॉल मुझे लग गया नेक्स दे जब निकोल स्कूल में आई तो उसके लौकर में डेविड ने एक लेटर छोड़ा था इसमें लिका है कि हो बहुत ही सौरी है जो भी हुआ उसे बात करना चाहता है स्कूल के बाद मारगो के यहाँ उसने उसे बुलाया है इस चीज़ को निकोल इगनोर कर देती है इसके बाद डेविड ने नेक्स दे निकोल के लिए फूल भेज़े जो डायरेक्ली उसने डेस्बिन में डाल दिये रात में निकोल अपने रूम में रो रही थी तो लारा और स्टीव इससे ज़रा परिशान हो जाते है निकोल से बात करने के लिए लारा गए निकोल ने उसे जो भी हुआ यह सब कुछ बता दिया बाहर से ही स्टीव यह सब सुन रहा था वो निकोल से बूशता है कि मुझे सच सच बता तो मारे आग पर चोड क्या उसी की वज़े से आई थी निकोल गेदी के ऐसा कुछ भी नहीं था स्टीव को लगता है कि निकोल की मदर को उसने छोड़ दिया इसी वज़े से निकोल यह सब चीज़े करती है निकोल गेदी है कि ऐसा कुछ भी नहीं है मेरे पास मेरी खुद की लाइफ है जिसे मैं जी रही हूँ यही बेडरूम में डेविड जब निकोल के साथ इंटिमेट हुआ था तो उसका प्रोटेक्शन बढ़ा हुआ था यह स्टीव नोटीस कर लेता है स्टीव कहता है कि आज से तुम किसको डेट करोगी कि इसको नहीं इस सब डिसिजन मेरा होगा वो निकोल को रात में घर से बहार जाने में भी रिस्ट्रिक कर देता है निकोल जब मारको के घर पर थी तब ही डिविड वहा आया वो उससे सौरी कहता है मैंने जो भी किया मैं तुमारे लिए केर करता हूँ इसी होजे से किया था मुझे लगा कि वो लटका तुम्हें छेड रहा है अगर तुम्हें किसे ने हर्ट करनी की कोशिश की तुम्हें उसे मार डालूँगा मैं तुमसे बहुत ही प्यार करता हूँ हम दोनों को एक दूसरी की केर लेनी चाहिए उसे फिर से सौरी कहता है इसके बाद निकोल ने उसे माफ कर दिया स्टीव जब घर पर पहुचा तो निकोल और डेविड उसके पूल में थे इस पर वो बहुत ही ज़ादा गुसा हो गया था लॉरा से इसके बारे में बात करता है तो कहती है तुमने ही कहा था कि वो घर के बाहर नहीं जा सकती है डेविड फिर से निकोल की लाइफ में है इस ट्यू को थोड़ा भी अच्छा नहीं लगता उसने फिर डेविड के बारे में इन्विस्टिगेशन करना स्टार्ट किया उसे पता चला कि डेविड एक और्फन है मुवे में डेविड ने निकोल को कहा था कि उसकी फैमिली बहुत ही खुश है यह उसने जूट कहा था यह सब बात स्टिव लॉरा से कहता है कहता है कि कुछ ना कुछ तो डेविड में कड़बड है लॉरा कहती है इशायत उसका बच्चपन हैपी नहीं था इसलिए जूट बोल रहा था डेविड जब फॉस्टर केर से निकला तब उसके बाद उसका कोई भी रेकॉर्ड नहीं है एक क्रिमिनल की तरह इसके बाद स्टिव डेविड से बात करता है कहता है मेरे डॉर्टर से तुम दूर रहना वरना अच्छा नहीं होगा डेविड कहता है कि मुझे लगा था कि तुम में कुछ भी दम नहीं है बहुत तुम जो कह रहे हो यह नहीं हो सकता जब निकोल को तुमारी जरुरत थे तो तुम उसके लाइफ में नहीं थे मैं हमेशा उसका साथ दूँगा तुम रिलाक्स करो हम प्रैक्टिकली अफ फैमिली ही है स्टिव इससे और भी ज़्यादा गुस्सा हो गया स्टिव के जाने के बाद डेविड अपने आपको ही जोर जोर से मारने लगता है इसके बाद स्टिव एक लॉयर के बास आया था वो चाता है कि डेविड और निकोल एक दूसरे से ना मिले प्रेलीगली इंपॉसिबल है रात में जब निकोल घर पर आई तो स्टिव से वो बहुत ही गुस्सा है एक्च्वल में डेविड ने उसे कहा कि स्टिव ने मुझे बहुत मारा उसने अपने आपको मारा था और जूट कह दिया था निकोल अपने फादर से कहती है कि मैंने आपके सब रिस्पेक्ट अब खो दी है वो गुस्से गुस्से में ही देविड के साथ बाहर चली गई ये दोनों हैंग आउट कर रहे थे तो देविड निकोल से कहता है तुमसे बहुत प्यार करता हूँ निकोल भी कहती है कि हमें कोई भी जुता नहीं कर सकता देविड निकोल को इन्वाइट कर रहा था ये चला मेरे घर पर एक पार्टी है पर निकोल कहती है ये मुझे घर जाने में लेट हो जाएगा उसके फादर वरी करेंगे और ये वो नहीं चाती है निकोल फिर अपने घर तक तो आए पर उसने अपना माइंड चेंज कर दिया वो डारेक्ली डेविड के पार्टी में बहुच जाती है यहाँ पर वो नुटिस करती है कि मारगो को डेविड लेकर जा रहा है उसे ले जाकर उसके साथ इंटिमेट हो गया निकोल यह देखकर बहुत ही जादा हर्ट हो गए वो घर आई उसने अपने फादर को बताया कि मैं बहुत ही सौरी हूँ यह वज़े से आपको इतनी सारी तकलिफ हुए है अब डेविड और निकोल की बीच में सब कुछ खतम हो गया है तो फादर को भी अच्छा लगता है वो फिर निकोल के पास आये उसे कहते हैं कि जो दर तुम महसूस कर रही हो यह पास हो जाएगा इस दिन जब निकोल स्कूल में थी तो डेविड से कुछ भी बात नहीं करना चाहती थी डेविड उसे बात करने के लिए फोर्स करता है तो निकोल का फ्रेंड जिसका नामे गैरी यह डेविड को रोक लेता है डेविड भी फिर वहाँ से चला गया इविनिंग में निकोल की फ्रेंड मारगो उसे मिलने के लिए आई पर निकोल उसे कुछ भी बात नहीं करना चाहती मारगो उसे पुछती है कि हुआ क्या निकोल ने जो दिखा वो इसके बारे में उसे बता देती है मारगो को बहुती बुरा लगता है वो उसे सौरी कहती है कहती है कि मैं बहुती ड्रंग थी इसे वोज़े सेसब हुआ वो मुझे फोर्स कर रहा था निकोल ने मारगो को माफ नहीं किया मारगो रोते-रोते ही घर चली की डेविड भी निकोल के घर के बाहर ही था तो घर जाते-जाते उसका उफ पीछा करता है उसे रोक कर बोचता है कि तुमने निकोल से कहा क्या मारगो कहती है कि उसे हमारे बारे में पता चल चुका है वो मारगो को धम की देता है कहता है उसे तुम सही से समझा वरना मैं तुम्हें मार डालूँगा रात में डेविड फिर से निकोल के घर पर आया स्टीव ने डोर कोला तो उसे हो कहता है कि हम दोना में एक मिसंडेस्टैनिंग हुई है मुझे आप सबसे स्वारी कहना है स्टीव उसे अंदर नहीं आने देता डेविड निकोल से अपसेस्ट हो गया था तो अपने बॉड़ी पर टैटू बनवाता है जिसमें लिखा है कि वो सिर्फ निकोल का है हमेशा के लिए स्कूल में निकोल को उसका फ्रेंड गैरी प्रोटेक करता है तो इससे डेविड को बहुत ही घुसा आया था स्कूल खतम होने के बाद गैरी जब घर पर जा रहा था तो डेविड उसके पीछे आया डेविड उसे गयता है मुझे हमेशा अलग-अलग फॉस्टर होम में रखा जाता था मैं वहाग की वाल ब्रेक करकर वहाँ से हमेशा निकलता आया हो मुझे जो चाहिए होता है उसके बीच में जो भी आता है इसे मैं तोड देता हो कैरी इससे डर गया और भागने की कुशिश करता है डेविड उसे पकड़ कर मार डालता है नेक सिन में हम देखते हैं स्टीव अपना काम खतम करकर जब पार्किंग में आया तो उसकी गाड़ी को डेविड ने तोट डाला था अब डेविड फाइलन्ट हो चुका है तो सब फैमिली को वान करने के लिए स्टीव उन्हें मैसेज करता है पर इस सब बहार थे निकोल एक शॉपिंग मॉल में थी जब वो वाश्रूम में आई तब ही डेविड उसके पास आजाता है उसे कहता है कि हम दोनों में जो है यह बहुत यूनिक है सब लोग हमें जुदा करने की कोशिश कर रहे है यह हमें होने नहीं दे सकता इक एकर वहां से वो चला गया निकोल बहुत ही ज़ादा डर गई थी स्टीव बहुत ही वरीड था तो वो डिवीड के घर में पोशता है यहाँ पर वो नोटिस करता है कि डिवीड के पास निकोल की कुछ चीज़े है इसमें निकोल की इनर वेर भी थे तो बहुत ही ज़ादा गुसा हो गया डेविड का सब घर वो तेहसनेज करने लगता है थोड़ी देर में डेविड और उसके फ्रेंड घर पर आये उनकी घर का हाल देखकर यह सब गुसा हो गये डेविड का एक फ्रेंड कहता है इसने भी एक किया मैं उसे मार डालूँगा डेविड कहता है कि आज रात हम चलेंगे रात में निकोल की घर पर मारगो आती है वो गहती है कि गैरी की बॉड़ी उन्हें मिली वो बहुत ही डर चुकी थी स्टीव को पता था कि डेविड कुछ ना कुछ तो करने ही वाला है इसी वाजे से पुलिस को कॉल करकर वोन करने की कोशिश करता है पर उसे वो इगनोर कर देते है थोड़ी ही देर में डेविड अपने सब फ्रेंड्स के साथ इन्हें मारने के लिए घर पहुचा निकोल का डॉग था जिसकी लाश वो घर में फिक देते है सब बहुत ही डर गए उन्हेंने पुलिस को कॉल करनी की कोशिश की पर बहार से डेविड और उसके फ्रेंड्स ने सब टेलीफोन लाइन्स कट कर दिये स्टिव स्मार्ट था तो उसने घर को बहुत ही ज़ादा सीकुरिटी रखी है घर की ग्लासेस कोई जल्दी से तोड नहीं सकता सब डोर्स को भी सिकुरिटी लॉक थे तो निकोल कहती है कि डेविड के पास सिकुरिटी लॉक का कोड है स्टिव जल्दी से जाता है और इस डोर को अंदर से पैक कर लेता है इन्हें कोई स्पॉर्ट ना कर सके इसलिए घर के लाइट भी इन्होंने बन कर दिये है मारगो निकोल और उसका ब्रदर ये सब बेडरूम में थे वहाँ पर कोई उपर जड़ कर आ रहा था तो निकोल उसे भी नीची किरा देती है जो भी लोग घर में अंदर आने की कोशिश कर रहे थे स्टिव इन सब से नहीं पढ़ता है इनके घर से बहुत ही दूर एक सेकुरिटी पोस्ट है घर में अंदर आ था तो निकोल टॉच लेकर सिगनल दे रही थी वहाँ का पुलिस नुटिस करता है और देखने के लिए वहाँ पहुच आता है वह जब वहाँ पहुचा तो उसे हैंडल करने के लिए डेविट वहाँ आया वो समझ चुका था कि डेविट कुछ न कुछ तो कड़बड कर रहा है अब यह पुलिस ओफिसर सब को अरेस्ट कर रहा था स्टिव भी बहार आया सब चीज़ों के बारे में इस पुलिस ओफिसर को बता रहा था तब यह अचानक से डेविट के फ्रेंड ने इस पुलिस ओफिसर को मार डाला डेविट और उसके फ्रेंड फिर स्टिव पर गन लगाते हैं कहते हैं कि हमें घर में लेकर चलो लॉरा भी घर का डोर ओपन कर देती है निकोल को रियराइस होता है कि गाड़ी में एक सेलफोन है जहां से उप पुलिस को कॉल कर सकते है इस बेडरूम से सिर्फ उसका ब्रदर निकल सकता है ब्रदर गाड़ी में पहुच्ट हो जाता है पर डिवीड के फ्रेंड ने उसे नोटिस किया उसने गाड़ी पर फायर किया पर निकोल का प्रदर गाड़ी सտटार्ट करकर उसे कुचल लेता है उसने फिर पुलिस को कॉल किया ये जो सब कुछ हो रहा था तभी डेविड ने स्टीव और लॉरा को बान दिया था डेविड का फ्रेंड है निकोल की घर में गुज गया वो निकोल के साथ जबरदस्ती इंटिमेट होने वाला था पर डेविड ने उसे मार डाला अब डेविड निकोल को हर्ट करने वाला था तभी स्टीव उसे पकड़ता है और उपर से नीचे गिरा देता है इससे डेविड की डेथ हो गये इसके बाद पुलिस को बुलाय गया और सब कुछ ठीक हो गया निकोल को डेविड तो बहुत अच्छा लगा था उसे पता नहीं था क्यों कितना बड़ा साइको है उसके फादर हमेशा से उसे प्रोटेक कर रहे थे पर उसने उनका सुना ही नहीं जब डेविड ने सब लाइन्स क्रॉस कर दी तो इन पर बहुत भारी पड़ा फाइनली स्टीव ने अपनी डॉटर को प्रोटेक किया इसी तरीके से इस मुवी की एंडिंग हो जाती है अगर आप कोई वीडियो चलगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आत रहे तो तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब भी कर दीजे और बेल इन डुबिशन आइकोन दावरे मत भूलिएगा फिर से मिलेंगे और एकने मुवी के साथ तो तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये